TaxTune dot in में आपका स्वागत है। मैं हूँ CA Sahil Rakhecha और आज हम बात करने वाले हैं दो एस्पेक्ट पे। पहली चीज़ हम ये बात करने वाले हैं कि सरकार जब ज़मीन अधिग्रहण करती है, यानी कि कंपलसरी एक्वायर करती है ज़मीन का, और उसके एवज़ में मुआवजा यानी कि कंपनसेशन देती है लोगों को, तो जो मुआवजा की राशि होती है उस पर क्या टैक्स लगेगा और टैक्स लगेगा तो कैसे लगेगा। और दूसरी बात हम ये बात करने वाले हैं कि जैसे disaster होता है, कोविड जैसा disaster हुआ होता है जिसमें लोगों की डेथ होती है या फिर डिसेबलेट डिसेबल हो जाते हैं वो लोग, तो जब ये उसके एवज में सरकार जो है रहती है वो मुआवजा देती है, कंपनसेशन देती है, तो पीड़ित या पीड़ितों के परिवार के हाथों में जो मुआवजा आ रहा है, जो कंपनसेशन आ रहा है, उस पर टैक्स लगेगा नहीं लगेगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो ज़मीन अधिग्रहण हो रही है, यानी कि compulsory acquisition of land हो रहा है सरकार के द्वारा, तो वो उस पर कैसे टैक्स लगेगा। सबसे पहली बात बता दूं कि अगर कोई ज़मीन को कंपलसरी एक्वायर कर रही है तो उस पर capital gain का टैक्स लगेगा। Capital gain का टैक्स जो लगेगा वो जो अमाउंट मिलेगा वो माइनस जितने में ज़मीन खरीदी थी विद इंडेक्सेशन और जो नॉर्मल कैलकुलेशन होता है capital gain का वो फॉलो करके आप निकाल सकते हैं कंपलसरी capital gain टैक्स जो लगेगा compulsory acquisition of land के केस में। अब ये किस साल लगेगा? जिस साल आपको कंपनसेशन का अमाउंट मिला है, हाथ में आपके आया है जिस साल, उस साल आपको जो है टैक्स लगेगा। अब जैसे कि क्या होता है कि बहुत सारे केसेस में मुआवजा लेट आता है, मुआवजा चूँकि लेट आता है तो सरकार इंटरेस्ट भी देती है, और ये इंटरेस्ट है इस पर टैक्स लगेगा नहीं लगेगा, तो मैं बता देता हूँ इस पर टैक्स बिल्कुल लगेगा। और वो capital gain की श्रेणी में न आके, capital gain के हेड में न आके इनकम फ्रॉम अदर सोर्स के हेड पे लगेगा, यानी कि सेक्शन 56 के तहत लगेगा। साथ ही साथ सरकार ने इस पर 50% का डिडक्शन भी देने का अलाउ किया गया है, तो आप इस डिडक्शन का फ़ायदा उठाएं। तो ये तो बात हुई capital gain जो कैप लैंड पे होता है। एक इम्पॉर्टेंट एक्विजिशन एक्सेप्शन ये है इस एक्विजिशन के केस में कि अगर वो ज़मीन जो एक्वायर की जा रही है वो agriculture land है भारत में बसी हुई, तो सरकार जो है agriculture land को एक्वायर कर रही है, तब जो भी अमाउंट वो दे रही है वो 100% एग्जाम्प्ट हो जाएगी सेक्शन 1037 के तहत। ठीक, अब दूसरा एस्पेक्ट जिसके बारे में हम बात करने वाले थे कि disaster होता है और सरकार जो है पीड़ित और पीड़ित की फैमिली को जो है मुआवजा देती है उनकी डेथ या डिसेबल होने के तहत। तो जब ऐसा कुछ होता है तो बेसिकली ये जो है अमाउंट वो कैपिटल रिसिप्ट की श्रेणी में आ जाती है, यानी कि वो अमाउंट कमाई नहीं मानी जाती, इनकम नहीं मानी जाती, और चूँकि इनकम नहीं मानी जाती तो इनकम टैक्स भी नहीं लगेगा। ये बहुत ही ज़्यादा सेटल्ड केस केस है।
बात इसे और ज़्यादा अच्छे से सेटल सरकार ने लॉ में ही कर दी है। Section ten ten B C जैसा एक सेक्शन है, वो बोलता है कि कोई भी कंपनसेशन चाहे सरकार दे रही हो या लोकल अथॉरिटी दे रही हो, सरकार यानी कि राज्य सरकार, केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी, कोई भी सरकार दे रही हो कंपनसेशन का और कुछ डिज़ास्टर हुआ हो, जैसे कोविड का डिज़ास्टर हमारे रिसेंट में है, उसके कारण से जो कोई भी मुआवजा मिला है वो हंड्रेड परसेंट एग्जम्प्ट है, पूरी तरीके से एग्जम्प्ट है। Thank you.